आइए आज आपको दिखाते हैं लखनऊ के नवाबों का स्विमिंग पूल। जी हाँ, ये स्विमिंग पूल हमारे और आपके जैसा तो बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि यह शाही स्विमिंग पूल है जो कि एक बड़ा तालाब जैसा है। जी हाँ, सामने आप जो देख रहे हैं ये विशाल तालाब एक वक्त में नवाबों का स्विमिंग पूल हुआ करता था। 1840 में इसका निर्माण कराया गया और अवध के बादशाह मोहम्मद अली शाह ने इसे बनवाया था और वह और उनकी बेगमें और उनका पूरा परिवार यहाँ पर आकर गोते लगाता था। यही नहीं, नीचे के हिस्सा जो सामने आप देख रहे हैं जहाँ पर खिड़कियाँ बनी हुई हैं, वहाँ बेगमें नहाती थी, जबकि पूरे इस तालाब में जितने भी नवाब होते थे और उनके साथ के लोग इसमें गोते लगाते थे।
देखिए, जब आप बात करते हैं पिक्चर गैलरी के सामने, वैसे बेसिकली पिक्चर गैलरी उसको कहते हैं आज के, लेकिन उसका नाम पिक्चर गैलरी नहीं है, वो बारादरी है। तो वो बारादरी जो बनाई थी उसको 1777 के अंदर जो मोहम्मद अली शाह पैदा हुए थे और वो गद्दी पे बैठे थे एज आ यहाँ पर आपके नवे बादशाह, टेक्निकली बादशाह थे लोग अठारह सौ उन्नीस के बाद में, अदरवाइज नवाब ज़्यादातर इनको कहाँ नवाबी कहा जाता है। <coughs> तो वाहिद अली शाह ये ये गद्दी पे बैठे थे, ये बैठे थे सेवनटीन थर्टी सेवन में। सेवनटीन थर्टी सेवन में बैठने के बाद में बारादरी जो थी वो बनाई गई पहले, जिसको आप देखो पिक्चर गैलरी कहते हैं। और उस बारादरी में पहली बार मेटल, अवध के अंदर जो मेटल यूज़ हुआ है पहली बार उसी में यूज़ हुआ है। अगर उस बारादरी की आप बालकनी पे जाएँ तो खंभे उसके वो लोहे का काम है बना हुआ है, वहाँ हुआ था। और उसके एक साल के बाद में सामने उसके जो तालाब है वो बनाया गया था। इस तालाब की खास बात है, तालाब आप देखिए, इस तालाब को खाली तालाब ऐसा नहीं बना दिया गया था, क्योंकि शाही तालाब था तो शाही तालाब के अंदर तो शाही चीज़ होनी चाहिए। तो उसके एक कोने पर मस्जिद थी सामने की तरफ, जब सड़क की तरफ से जब आते हैं तो एक तरफ पे मस्जिद थी और उसके वो जो दूसरा दूसरा सिरा था वो उसके वहाँ पर वो वहाँ पर हमाम था नहाने के लिए। और पीछे की तरफ जब आप आते हैं तो आपने देखा होगा कि पिक्चर गैलरी तो यूँ करके ऊपर ऐसे है करके एलिवेटेड है, उसके नीचे एक तरफ पे मीना बाज़ार था, ठीक है, और एक तरफ पे वहाँ पर जो था वहाँ पर सराय थी। मतलब भाई जो लोग बाहर से रुक के आते थे वो रुकेंगे, शाही मेहमान जो होते थे उसके अंदर रुकते थे, और एक तरफ मीना बाज़ार लगता था। और इसके अलावा वहीं पर ही पील खाना था, दैट मीन्स एलिफेंट जहाँ रखे जाते हैं वो पील खाना था, और फील खाना सॉरी, और दूसरी तरफ जो था वो एक घोड़ों का स्थल था वहाँ पर।
तो ये इसकी खूबसूरती पे चार चाँद लगाता था। चार चाँद इसका मीना बाजार लगाता था, चाचा सिरा लगाता था, चाचा हमाम। और रिलीजियस चूँकि अच्छा ये काफ़ी रिलीजियस भी थे, जैसे इनके बेटे जो थे वह अमजद अली शाह, वो भी बहुत रिलीजियस थे और ये खुद भी बहुत ही रिलीजियस आदमी थे। आज ये हुसैनाबाद पूरा का पूरा जो हुसैनाबाद एरिया बना हुआ है, इस ये इसको बनाने का श्रेय जो जाता है वो जाता है इन्हीं को, मोहम्मद अली शाह को जाता है।
घंटाघर पिक्चर गैलरी और सतखंडा जैसी ऐतिहासिक इमारतों से घिरा होने की वजह से वर्तमान में यह पूरा तालाब बड़ा टूरिस्ट हब बन चुका है। लोग यहाँ पर प्री वेडिंग शूट भी कराते हैं, लेकिन यहाँ पर अभी जो पानी आपको नजर आ रहा है यह बेहद गंदा है। बारिश में इस पानी का स्तर और भी ज्यादा बढ़ जाता है। तो अगर आप भी लखनऊ आए तो यहाँ घूमना ना भूलें। लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, News18।